हेलो एवरीवन आपके लेले कर आए हूँ अगस महीने का राशी फल यह राशी फल आपके जोडियक साइन पर बेस्ट है याने कि आपकी बिर्थ डेट के हिसाब से आपकी जो भी राशी बनती है उस हिसाब से आप इस राशी फल को देखिए अगर आपको आपका जोडियक साइन नहीं पता है तो सभी जोडियक साइन की लिस्ट डिस्रिप्शन गॉक्स में है अब वहां से अपना जोडियक साइन चेक कर सकते हैं यह एक जेनरल रीडिंग है तो चलिए शिरू करते हैं वर्गोस के लिए Keepers of the Light की तरफ से Guidance Card है महापतार बाबाजी और कार्ट का मेंसिज है Soul Expansion Your Consciousness is Expanding You Understand the Connection Between All Things So वर्गोस August में आपका Focus रहेगा Spirituality पे You will Ponder Over Life's Deeper Questions You will Question the Purpose of Your Life तो सिर्फ Material Things पे आपका Focus नहीं रहेगा आपका Focus Spiritual Things पे भी रहेगा तो आप अपना टाइम लगाएंगे Meditation पर, Yoga पर, Prayers में You will Try to Understand the Connection Between You and God वर्गोस के लिए इन जनरल कार्ड है Seven of Water So वर्गोस August महीने में बहुत जरूरी है कि आप अपनी Laziness से भार आएं जो प्रोक्रेस्टिनेट करने की हैबिट है उसको छोड़ें Be proactive किसी तरह का कोई complex decision लेना पड़ सकता है जो भी काम करें अच्छी तरह research करके, analyze करके करें वर्गोस के लिए करियर कार्ड है four of fear So वर्गोस बहुत hectic schedule रहा है आपका पिछले कुछ time से and you are feeling burnt out तो यह time है rest लेने का तो एक mini break ले ले या कोई vacation ले ले तो हो सकते हैं आप में से कुछ लोग august में छुटी ले काम से और किसी vacation पर जाए अगर वो possible नहीं है तो meditate करें It is very important that you relax and rejuvenate अगर कोई भी decision लेना है तो कोई history decision मत लें अच्छी तरह से सोच समझ कर decision ले वर्गोस के लिए finance card है the sun तो money matters के लिए काफी अच्छा time period रहेगा august आपकी investments अच्छा result देंगी अगर कोई नई investment करना चाहते हैं तो उसके लिए भी एक अच्छा time period है वर्गोस के लिए love and relationships के लिए card है awakening तो वर्गोस जहां तक कि relationships का सवाल है एक temporary standstill का phase है एक temporary pause का phase है चीज़ें कुछ rookie हुई सी नजर आ रही है इस ताइब बहुत ज़रूरी है कि आप चीज़ों को अपने partner के perspective से भी देखने की कोशिश करें उनके perspective को भी समझने की कोशिश करें किसी भी relationship में ज़रूरी है कि अपनी individuality बिनाए रखें it is important to be yourself तो अपनी relationship को analyze करें कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि relationship work नहीं कर रही है तो ऐसे time में ज़रूरी है कि आप अपने relationship को लेकर एक decision ले और अगर आपकी relationship work नहीं कर रही है तो it is better to let go of such a relationship वर्गोस के लिए guidance card है new moon in Taurus और card का message है prosperity lies ahead so एक बहुत ही auspicious card है abundance, prosperity रहेगी आपके लिए आने वाले time में August month में तो it is the time that you make financial plans आप अपने पूरे year के लिए financial planning करें आगे आने वाले time के लिए financial planning करें जो भी plans आप करेंगे अपने finances को लेकर उसके बहुत अच्छे results मिलेंगे आपको आने वाले time में तो ये था अगस महिने का आपका राशे पल comment section में comment करके मुझे जरूर पताएं कि आप इसे कितना resonate कर पाएं और अगर video पसंद आया हो तो like, comment और share करें and if you want to see more videos like this then please subscribe to my channel and do not forget to hit the bell icon so that you get notified every time I post a new video until my next video, bye and take care